नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूँ पंकज सिंह गौर। निकाय चुनाव में नगर निगम की सभी सत्रह मेयर सीटों पर BJP यूपी में जीत दर्ज कर भले ही अपनी पीठ थपथपा रही हो और सीना फुला रही हो, लेकिन मोदी के मंत्री हों या फिर YOGI के मंत्री, इनके इलाकों में भाजपा की हुई फजीहत कुछ और ही संदेश दे रही है। आम जन में यह चर्चा होने लगी है कि मंत्रियों को किसी लायक न रखना या मंत्रियों के प्रति नाराजगी का जाहिर होना निकाय चुनाव के परिणाम में सामने आया है। आइए आपको यूपी के प्रदेश और केंद्र के उन तेईस मंत्रियों का हाल बताते हैं जिनके इलाकों में भाजपा को मुंह की खानी पड़ी है। शुरुआत करते हैं सीतापुर जिले से। यूपी के कारागार राज्य मंत्री सुरेश राही के विधानसभा क्षेत्र हरगांव से जहां के नगर पंचायत अध्यक्ष पद पर भाजपा के हरनाम बाबू मिश्रा को निर्दलीय गफ्फार खान ने पराजित कर दिया। उद्यान राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह के घर रायबरेली में भाजपा को पालिका अध्यक्ष के चुनाव में हार मिली ही। जिले की नौ में से चार नगर पंचायतों में भी भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति राज्य मंत्री सतीश शर्मा के क्षेत्र बाराबंकी में तीन में से दो नगर पंचायतों में भाजपा को हार का मुंह देखना पड़ा। अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी और परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह के क्षेत्र बलिया में दो नगर पालिकाओं में से एक में, जबकि नौ नगर पंचायतों में से छह में भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। सहारनपुर में औद्योगिक विकास राज्य मंत्री जसवंत सैनी अपने विधानसभा क्षेत्र रामपुर मनिहारन की नगर पंचायत सीट भाजपा को नहीं जिता सके। उधर मेरठ में जल शक्ति राज्य मंत्री दिनेश खटीक अपने परीक्षितगढ़ नगर पंचायत में भगवा नहीं फहरा सके। बागपत में वन राज्य मंत्री केपी मलिक की बड़ौत नगर पालिका सीट पर भाजपा हारी है। समाज कल्याण मंत्री संजीव गौड़ के जिले सोनभद्र में नौ नगर पंचायतों में से छह नगर पंचायतों में भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। खेल राज्य मंत्री दिनेश चंद्र यादव के जौनपुर में तीन नगर पालिकाओं में से एक, जबकि नौ नगर पंचायतों में से सात में भाजपा को मात मिली। पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह के अलावा आंवला नगर पालिका के साथ बिसारतगंज और सिरौली नगर पंचायतों में भाजपा का कमल नहीं खिल सका।
माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री गुलाब देवी के क्षेत्र चंदौसी की नगर पालिका में भाजपा तीसरे स्थान पर खिसककर मुकाबले से बाहर हो गई। गन्ना विकास खंड एवं चीनी उद्योग मंत्री चौधरी लक्ष्मी नारायण के क्षेत्र छाता में चार निकायों में से तीन में भाजपा को पराजय का कड़वा घूंट पीना पड़ा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय कुमार मिश्रा टेनी के निर्वाचन क्षेत्र लखीमपुर खीरी में जिला मुख्यालय की नगरपालिका के अध्यक्ष पद पर भाजपा प्रत्याशी तीसरे स्थान पर पहुंच गईं, जबकि जीत भाजपा के बागी होकर चुनाव लड़ी डॉक्टर ईरा श्रीवास्तव की हुई। केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान और यूपी के कौशल विकास राज्य मंत्री कपिल देव अग्रवाल के मुजफ्फरनगर क्षेत्र में दो नगर पालिकाओं में से सिर्फ मुजफ्फरनगर में भाजपा जीती, जबकि खतौली नगर पालिका सहित सभी आठ नगर पंचायतों में पराजय का कड़वा घूंट पीना पड़ा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर महेंद्र पांडे के क्षेत्र चंदौली की पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर पालिका में भाजपा प्रत्याशी को सोनी किन्नर ने धराशाही कर दिया। उधर नगर पंचायत चकिया में भी भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के महाराजगंज में दस निकायों में से भाजपा को सात निकायों में हार मिली। केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल के आगरा में जलेसर नगर पालिका और निधौली कला नगर पंचायत में भाजपा हारी है। केंद्रीय सहकारिता राज्य मंत्री बी एल वर्मा के बदायूं में बदायूं नगर पालिका में भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही के देवरिया की पथदेवरा नगर पंचायत में भाजपा प्रत्याशी को तीसरे स्थान से संतोष करना पड़ा। ग्राम्य विकास राज्य मंत्री विजय लक्ष्मी गौतम के सलेमपुर की तीन नगर पंचायतों में भाजपा को बैकफुट पर रहना पड़ा। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा के घर मऊ की मुख्यालय नगर पालिका के चुनाव में बाजी बसपा के हाथ रही, भाजपा को हार मिली। इतना ही नहीं, कुल दस नगर पंचायतों में से आठ में भाजपा का कमल नहीं खिल सका। तो यह स्थिति है उत्तर प्रदेश की, जहां पर मोदी के मंत्री हों या फिर YOGI के मंत्री, उनके क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ा। अब ऐसे में सवाल यह उठ रहे हैं कि 2024 में लोकसभा के चुनाव होने हैं और जब मंत्री अपने अपने क्षेत्रों में नगर निकाय के चुनाव नहीं जिता पाए तो लोकसभा में क्या हाल होगा, ये फिलहाल आने वाला समय ही बताएगा।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.